Hey guys, welcome back. तो मार्केट में थोड़ी सी ग्रीनरी हमको देखने को मिली है, जहां पर bitcoin की price $18,000 पे ट्रेड कर रही है। लेकिन यहाँ पर एक फर्दर इन्फॉर्मेशन और निकल के आई है, जहां पर पॉसिबली FTX बहुत लार्ज अमाउंट के almost four billion dollars worth of altcoins market में डंप कर सकते हैं। अब इसको सुन के आप डरना मत, क्योंकि बहुत सारे सिनेरियोज हैं जो यहाँ पर हो सकते हैं, उसी को मैं आज के वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा ताकि आप अपडेटेड रहें और इन्फॉर्मेशन सुन के कुछ गलत डिसीजन जो है यहाँ पर आप नहीं लें। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर मूव ऑन करते हैं तो bitcoin का चार्ट है जो आज के दिन तो देखना बनता है, इतने टाइम बाद थोड़ी सी हरियाली जो है हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है, लेकिन अभी भी जो मूवमेंट है वो इतना सफिशिएंट है नहीं, जैसा मैंने आपको प्रीवियसली बताया था कि इस तरह के price मूवमेंट हमको कई बार देखने को मिलते हैं। मार्केट में नॉर्मल सेंटिमेंट होता है कि छोटे मोटे मूवमेंट होते हैं तो लोग फटाफट यहाँ पर बुलिश थोड़े से हो जाते हैं, जिसके अकॉर्डिंग करंटली अगर हम देखेंगे जो हिडन बेरिश डाइवर्जेंस जो मैं प्रीवियस वीडियोस में बात कर रहा हूँ वो अभी भी यहाँ पर बन रही है। जब तक हम नाइनटीन थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर नहीं जानते वीकली क्लोज, मतलब इनफैक्ट इन अ वे अगर bitcoin की price जो है ना, आई वांट टू सी यहाँ पर क्या रिएक्शन करती है, जहाँ पर रिजेक्शन के चांसेस अभी के लिए तो काफ़ी ज़्यादा है, but we'll have to see. क्योंकि अगर आप देखोगे ये हिस्ट्री में, मतलब ये चीज़ मैं खुद ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, ये हिस्ट्री में आप खुद देख सकते हो, पहले भी काफ़ी बार हमने इसको शेयर किया है, कवर किया है, एंड उस टाइम पे भी अगर आप देखोगे मार्केट एक बुलिश सेंटिमेंट बनाता है, इस तरह का आप देख सकते हो मूवमेंट। ये देख सकते हो यहाँ पर भी हिडन बेरिश डाइवर्जेंस थी, देखो लोग बहुत यहाँ पर बुलिश हुए कि yes to the moon, to the moon, पहुँच कहीं और गए। फिर यहाँ पर चीज़ हुई to the moon, to the moon के नीचे जा ही नहीं रहे, we are going, you are wrong, everything is wrong, it crashed. अब सिमिलर चीज़ यहाँ पर हो रही है, तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ये चीज़ें जो है इनवैलिडेट हो नहीं सकती, क्योंकि देखो टीए के अंदर it depends on the factors. अगर एकदम से वॉल्यूम आ गया, अगर एकदम से अच्छी news हो गई तो ये इनवैलिडेट हो सकता है, लेकिन हमको ये पता होना ज़रूरी है कि चार्ट्स में क्या चीज़ हो जो हमको एक आइडिया दे, जिसके लिए एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपको मैं देता हूँ। यहाँ पर चार्ट में अगर आप देखते हो ना, इसको नोटिस करो, ये वॉल्यूम को जो दिख रहा है आपको, जो एकदम छोटा सा यहाँ पर मूव कर रहा है, वॉल्यूम अभी तक आया नहीं है मूवमेंट होने के बाद भी। एंड यही मैं एग्जांपल आपको प्रीवियस दिखाता हूँ। ऐसा ना एक सिनेरियो पहले आया था जहां पर भी हिडन बेरिश डाइवर्जेंस बनी थी, लेकिन वो इनवैलिडेट होकर price ऊपर चली गई थी। तो उससे आपको एक आइडिया मिलेगा कैसे ये इनवैलिडेट हो सकता है। उसके लिए मैं आपको यहाँ पर लेके जाता हूँ पीछे एकदम पुराने दिन, आई होप आपको याद हो ये टाइम। यहाँ पर आप देख सकते हो ये जून का टाइम, तो ये जून का टाइम जो था, यहाँ पर भी अगर आप देखोगे bitcoin की price बहुत हिडन बेरिश डाइवर्जेंस यहाँ पर बने थे, लेकिन उसको इनवैलिडेट करने के लिए अगर आप देखोगे, देखो वॉल्यूम डिक्लाइन करा था, लेकिन जब price यहाँ पर जंप हुई तो आप देख सकते हो यहाँ पर वॉल्यूम का एकदम से आउटबर्स्ट आया था। तो उसी अकॉर्डिंग अगर यहाँ पर भी ऐसी कोई चीज़ होनी है तो वॉल्यूम का आउटबर्स्ट price मूवमेंट के साथ आना ज़रूरी है।
नहीं तो थोड़ा सा हमारे लिए केयरफुल होना ज़रूरी बन जाता है। अब इसी को थोड़ा सा हम वीकली चार्ट्स के अंदर भी देखते हैं, तो वीकली चार्ट्स में अगर हम यहाँ पर जाते हैं तो करंटली आप देख सकते हो यहाँ पर bitcoin की price के लिए हमारा 300 वीकली मूविंग एवरेज जो है वो यहाँ पर टेस्ट हो रहा है, which is a crucial zone जो लास्ट टाइम यहाँ पर आप देख सकते हो रिजेक्ट ऑलरेडी हो चुका था। प्लस हमारी जो प्रीवियस कैंडल्स हैं यहाँ पर, उसका भी अगर आप देखोगे रेजिस्टेंस लाइन जो है, जो पहले यहाँ पर सपोर्ट था वो भी इसी एरिया पे आ रही है। तो overall this is a very crucial zone nineteen thousand dollars का। अगर वीकली में कुछ ऊपर क्लोज हो जाता है तो फिर भी वो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो we just need to be a bit more careful here, right. अब चार्ट्स की यहाँ पर बात हो गई, लेकिन ओवरऑल आज के दिन के अंदर जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैटर करती है वो ये भी मैटर करती है कि आज जो है यहाँ पर यूएस के जो इन्फ्लेशन नंबर्स हैं वो यहाँ पर निकल के आएंगे एंड वो 7 पीएम के अराउंड यहाँ पर अनाउंस करेंगे कि इस बार इन्फ्लेशन जो है कितना कम यहाँ पर होता है। अगर बहुत ड्रास्टिकली कम हो जाता है तो that can be positive in a way and then we have to see on the follow up कि मार्केट का रिएक्शन किस तरह से होता है। उसके बाद फिर फर्स्ट फेब को एफओएमसी की मीटिंग होगी और वहाँ पर इंटरेस्ट रेट का अनाउंसमेंट होगा, तो that will be the next date to look forward to. लेकिन यहाँ पर सीपीआई नंबर्स जो आते हैं उसके बेसिस पे बहुत सारी चीज़ें मैटर करेंगी। तो 7 पीएम पे आप Telegram पे ज्वाइन कर लेना या Twitter पे फॉलो कर लेना, वहाँ पर सबसे पहले हम आपको update रखने की कोशिश करेंगे। तो उस टाइम पे वॉलेटिलिटी आएगी थोड़ी सी, है ना, ध्यान रखना। और अभी भी जो मूवमेंट हो रहा है bitcoin की price पे वहाँ पर काफ़ी क्लियर होगा किस तरह से चीज़ें हो रही हैं। अब दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि FTX के जो लॉयर्स हैं उन्होंने यहाँ पर क्लेम ये किया कि अभी 8 बिलियन अंडर वाटर है, 8 बिलियन उड़ा दिए इन्होंने, गायब है। अब ये पूरा ये क्या कर रहे थे, ये देख रहे थे कि FTX ने कहाँ पर कौन से ऑल्ट कॉइन बाय कर रखे हैं, कहाँ पर कौन सी कंपनीज को बाय कर रखा है, कितना पैसा इनके पास है जो ये एक तरह से अक्यूमुलेट कर सकते हैं और उसको अक्यूमुलेट करके ये देख सकते हैं कि फाइनली हमारे पास पैसे कितने बचे हैं और फिर वो देखेंगे कितने लोगों को क्या यहाँ पर पे बैक करने हैं। तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर FTX के जो यहाँ पर लॉयर्स हैं, बैंक्रप्सी लॉयर हैं बेसिकली यहाँ पर, उनका ये बोलना है कि around five billion dollars worth of जो इलिक्विड कैश और जो एसेट्स हैं वो इन्होंने यहाँ पर गैदर करे हैं। एंड यहाँ पर अभी जो इन्होंने गैदर करे तो 5 बिलियन के अराउंड इनका बोलना है। और यहाँ पर इनका ये बोलना है कि कुछ कंपनी के जो एसेट्स थे वो भी इन्होंने सेल ऑफ करे, जैसे पहले यहाँ पर FTX ने बाय किया था लेजर एक्स को, एम्बेडेड FTX यूनिट्स, ये सारी चीज़ें। तो ये जितनी भी कंपनीज वगैरह बाय करी थी पहले जो पैसे खर्च करके लोगों के, वो इन्होंने एक तरह से यहाँ पर सेल करें। साथ में इनको काफ़ी सारे कॉइन्स भी, ऑल्ट कॉइन्स भी जो यहाँ पर मिले। तो इन्होंने यहाँ पर ये बोला कि हमको देखना पड़ेगा कि यहाँ पर हमारे जो भी स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट यहाँ पर नहीं है तो उसको हम यहाँ पर सेल ऑफ कर सकते हैं। तो book value of this investment is 4.6, तो इसमें काफ़ी बड़े अमाउंट के जो ऑल्ट कॉइन्स हो सकते हैं वो यहाँ पर FTX के पास होंगे और अगर वो होता है तो possibly they can sell it off. अब इससे सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि क्या हमको इसके कारण ऑल्ट मार्केट के अंदर डंप देखने को मिल सकता है। अगर 4.6 billion dollars is a big amount and अगर ये बड़े चंक ऑफ कॉइन्स जो है वो सेल करते हैं, सोलाना, इथीरियम तो फिर भी उसकी लिक्विडिटी थोड़ी बेटर रहती है, सोलाना हो गया, सीरम हो गया, एफ टी टी हो गया और बाकी जितने कॉइन्स हैं जहाँ पर कहीं ना कहीं इन्होंने होल्ड कर रखा, अगर वो सेल करते हैं, बी एन बी भी कहीं पर हो सकता है, तो उसका थोड़ा सा इंपैक्ट तो आ सकता है। लेकिन आई फील क्योंकि ये इशू अब इतना बड़ा हो हो चुका है कि ऑफ द बुक मतलब ऑफ ऑर्डर बुक भी इसकी डील सेटलमेंट हो सकती है काफ़ी वीसीज के बीच में कि आप जो सेल कर रहे हो आप हमको इतने लोअर डिस्काउंट रेट के अंदर हम आपको सेल आप हमको सेल कर दो ताकि ऑर्डर बुक पे उसका इंपैक्ट नहीं आए। और मोस्टली इन कॉइन्स के अंदर क्योंकि लिक्विडिटी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, bitcoin इथीरियम में फिर भी मिल जाती है, बाकी कॉइन्स में इतनी है नहीं, फोर पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर्स बहुत होते हैं, तो वहाँ पर इनके लिए भी सेल करना उतना फ्रूटफुल नहीं होगा क्योंकि अगर सेल करेंगे तो इनकी फोर पॉइंट सिक्स की जो वैल्यू है वो कम होकर पता नहीं वन बिलियन बन जाए, उससे भी कम हो जाए। तो इन अ वे ऑल्ट कॉइन के ऊपर इंपैक्ट तब आ सकता है अगर यहाँ पर ये जो कॉइन्स हैं ये मार्केट पे सीधा डंप करते हैं, जो मेरे को नहीं लगता इनकी सेंसिबल मूव। पॉसिबली ये फिर भी कर सकते हैं कि इन सारे ऑल्ट कॉइन्स को पंप करवाएं और फिर लिक्विडिटी क्रिएट करके उसको डंप करने की कोशिश करें, जिसके अंदर S B F is expert, possibly क्या पता वो प्लान भी कर रहा हो, या फिर ऑन द अदर साइड ये वीसी से या बाकी जो इन्वेस्टर्स हैं उनसे बात करके एट ए डिस्काउंटेड रेट उनको ये सेल कर दे ताकि ऑर्डर बुक के ऊपर इंपैक्ट नहीं हो। बट डेफिनेटली ये जहाँ पे जो भी डिसीजन यहाँ पर लेते हैं it's going to be important. Direct sell का मुझे तो नहीं लगता है, लेकिन अगर वैसा हुआ तो डेफिनेटली उसका कुछ ना कुछ इंपैक्ट यहाँ पर मार्केट में आ सकता है। तो वैसे अभी के लिए ओवरऑल यही यहाँ पर update है। आई एम सॉरी, थोड़ा सा आई थिंक वीडियो जो है यहाँ पर अटक रहा होगा, I am facing some issues, तो आज के लिए थोड़ा सा बेयर कर लेना। And if you like these updates तो do like this video, do subscribe. And what are your view points about bitcoin, what do you think शाम को क्या होगा? इन्फ्लेशन नंबर्स जब आएंगे यूएस के, उसका bitcoin is going to pump और इट्स गोइंग टू डंप, क्या लगता है आपको या sideways? What do you think? Do let us know in the comments. फिर देखते हैं कौन सही निकलता है शाम को यहाँ पर, ठीक है। तो लाइक सब्सक्राइब कर देना, कमेंट्स डाल देना, बाकी मिलेंगे नेक्स्ट update के अंदर। तब तक के लिए bye and take care, bye bye.